जमशेटपूर के खपाली थाना के डांगो डीह गाउं में बंद पड़े प्लास्टिक गोदाम में अचानक आग लग गई सूचना के बाद फायर ब्रिगेट की टीम मौके पर पहुंचकर आग को बुजाने में जुट गई हलाकि गोदाम में रखा प्लास्टिक के जल कर तब तक खाक हो गया कहा जा रहे कि गोदाम से उपर गुजर रहे बिजली के तार से निकली चिंगारी की वज़ा से आग लगी पलामो में रिष्टों के कतल की दर्दनाग तस्वीर सामने आई है एक बेटे पर अपने पिता की हत्या का गंभीर आरूप लगाया है जानकारी के अनुसार घरेलू विवाद में बेटे ने इस वारदात को अंजाम दिया इतना ही नहीं कुलहारी से बेटे ने माग को भी जखमी कर दिया आरूपी बेटे को पुलिस ने गिरफतार कर जील भेज दिया है पलामू पुलिस ने हरिहर गंज थाना इलाके से दो लुटेरों को गिरफतार किया है पुलिस ने इनके पास से दो पिस्तॉल और पांस जिन्दा कार्थूस भे बरामत किया है गिरफतार लूटेरों के खिलाब कई मामले दर्ज थे और पुलिस इनकी लंबे समय से तलाश में जुटी हुई थे पुलिस गिरो में शामिल दूसरे लूटेरों के गिरफतारी के लिए छाफे मारी कर रही है संदिक धातंकी अब्दुल रह्मान कटकी और मुहमद सामी को साथ दिनों के रिमांड पर लेने के बाद जमशेटपूर पुलिस, ATS, IB और Special Branch सहित तमाम जांच एजन्सियों ने इनसे कड़ी पुस्ताच की है पुलिस को अमीद है कि इन दोनों से पुस्ताच में जमशेटपूर और पुरे सूबे में स्लीपर सेल के नेटवर्क का पता चलेगा SSP अनुप्टी मैथ्यू ने बताया कि कटकी ने पाकिस्तान में ट्रेनिंग ली है और जारखंड के अलावा देश के अन्ने हिस्तों में भी उसने अपना जाल फैला रखा है कि अलकाईदा का अधिंगवादी है उनलों का पूर्साश अभी प्रारंब हुआ है तो साथ दिन का रमान पुलिस को मिला है और हम लोग पुली तरफ कोशिश कर रहें कि जो माक्सिम्म जानकारी आधागवादी संकटान हैं।rint उनलों का नेटवर्क अपरे मках अभी और यहां पारचिव में नहीं। जबकि पंकच कुमार उत्तर प्रदीश का रहने वाला है दोनों तसकर हेरोईन की सप्लाई के लिए धनबाद आये थे बरामद हेरोईन की केमर 25 लाख रुपे आखी जा रही है फिलहाल पुलिस दोनों तसकरों के लूकल लिंक की तलाश में जुटी हुई है राम नौमी के दिन बोकार में हुई हिंसा पर बोकारों के डीसी और एस्पी ने रिपूर्ट जारी कर दिया है नकसली इलाकों के मासूम युवाओं को बहलाकर उनहें अपने संगठन में शामिल करने के रननीती का जवाब देने के लिए पुलिस ने एक अलग तरीका अख्तियार किया है लोर्दगा में पुलिस ने इन दिनों हतियार छोड़ो वॉलीबॉल खेलो अभियान चला रही है जिसका मकसद नकसली इलाकों के युवाओं का ध्यान हतियार छोड़कर खेल की तरफ मोडने की है अथियार डालिये और वॉलीबॉल खेलिये इस तरह की एक संग्या दी गई है और लोर्दगा पुलिस कप्तान कार्तिक और उनके टीम ने इसको एक बहुती सकारात्मक सोच के साथ इसको किया है इसके पीछे तर्क ये है या दर्शन ये है कि वाइलेंस हिंसा के मार को अपना कर कभी कुछ पाया नहीं किया है नकसली भले लोगों को बर्गलाते हैं कोशिस करते हैं कि जो नौजवान है या इवन टीनेजर्स हैं वो उनके साथ आजाएं और हत्यार उठाएं और लड़ाई लड़ें और खुनी संगर्स करें इसका अंततर फलाफल कुछ होता नहीं है ज्यादा से ज्यादा गरीब लोग मारे जाते हैं प्रापटी का नुकसान होता है और किसी को एक रत्ती भर का फाइदा नहीं होता है जो होता है नुकसान ही होता है सब कुछ नेगेटिव होता है शहीड पुलिस अधिकारी अजय सिंग के नाम पर यहां टूर्णामेंट का आयोजन किया जाता है साल 2000 में तदकाली ने स्पी अजय सिंग के हत्या कर दी गई थी अजय सिंग की ही याद में इस टूर्णामेंट का आयोजन होता है इस टूर्णामेंट के लिए एक थीम सौंग भी तयार किया गया है जिसे यूट्यूब और वाटसेप पर खुब लाइक किया जा रहा है जाम ताड़ा में पानी के अभाव में सैक्डू एकड में लगी सबजी के फसल सूख गई नारायनपुर प्रखंड के धरमपुर, मदनाडी, रामपुर, सहितकई गाउं के किसानों ने सबजी के फसल उगाई थी लेकिन जूरिया और कुवा के सूख जाने से फसलों के सिचाई नहीं हुई और फसल सूख गई सबजी की फसल के सूखने से जहां किसानों को लाकों का नुकसान हुआ है वह इस्थानिय बाजार में सबजी की कीमत बढ़ गई है निजी पर ही हम लोग करते हैं उसी के आसा से ही हम लोग कर रहे हैं और पहले भी कर रहे थे इंसाल के जैसा पानी का When-neai बहुत ऑभाव हो गया इसके चलते जितना लगया हूँ जब मर रहा है एक सबता के पाले अचा पानी खता होई अब मरने ज़ने जाए है यहां का किसान भी कोई उपाई नहीं है रामगढ़ जिले में लोग पीने के पानी की समस्या से जूज रहे हैं यहां के गोला और पतरातु प्रखंड में पानी की घूर किलत है सप्लाई का पानी लेने के लिए लोग गर्मी में कतार में खड़े रहते हैं हर साल जहारखंड सरकार के फिश्री फॉर्म सेंटर से मचली के करोणों बीच का उतपादन होता है लेकिन इस बार पड़ रही प्रचंड गर्मी का सीधा असर फिश्रीज पर भी देखने को मिल रहा है बारी संक्या में मचली के बीच का उतपादन करने के लिए बनाए गए जहारखंड सरकार के फिश्ट फॉर्म सेंटर का हाल और भी ज्यादा बेहाल है भी शन गर्मी के चलते फिश्रीज के 24 में से 18 तालाब पुरी तरह से सूख गये हैं बाकी के 6 तालाबों में बटन जलाशे के जरीए पानी भरा जा रहा है ताकि बरसात आने से पहले मचली के बीच बनाए जा सकें डीप बोरिंग का भी इस्तेमाल किया जा रहा है ताकि फिश सीट को बचाया जा सकें जारखंट के जल संकट से इंसान ही नहीं बलकि जानवर भी परिशान है पानी की कमी के चलते जंगली जानवर पानी के तलाश में भटक रहे हैं कई जानवरों की प्यास से मौत हो गई है वहीं पानी के तलाश में भटकने के चलते उनके शिकार की खबरें भी हैं हलाकि जानवरों को पानी पिलाने के लिए वैकल पिक विवस्था की जा रही है शिक्षा के नाम पर सरकार करोडों रुपे खर्च कर रही है लेकिन सच्चाई है कि खाना और पानी के अभाव में बच्चे स्कूल छोड़ने पर विवश्चो रहे हैं रांची से करीब पच्चास किलिमेटर दूर बुंडू के अनुसूची जाती अवासिये विद्याले के आधे से अधिक छात्र खाना और पानी की कमी के चलते विद्याले छोड़कर घर भाग चुके हैं चात्रों का कहना है कि विद्याले का चापा कल खराब हो चुका है और जो बोरिंग है उनमें एक फेल है जबकि दूसरे में गंदा पानी आता है चात्रों का ये भी आरोप है कि मेन्यू के हिसाब से उन्हें खाना नहीं दिया जाता स्कूल के प्रिंस्पल ने भी स्विकार किया है कि स्कूल में पानी की किलत है और बच्चे स्कूल छोड़ कर जा रहे हैं खाने की कमी के आरोपों पर उन्होंने कहा कि संबन्ध में वेभाग को कई बार उन्होंने पत्र लिखा है लेकिन अब तक इसका कोई समधान नहीं निकला जारखंड में सूखे के हालात को देखते हुए बीडियो और मन्रीगा कर्मियों के छुट्टियां रद्द कर दी गई हैं डोभा निर्माण और जल संदक्षन के लिए राज्यसरकार ने ये फैसला लिया है जारखंड के नगरविकास मंत्री सीपी सिंग ने देवघर में बन रहे वाटर ट्रीट्मेंट प्लांट का ओचक निरिक्षन किया निरिक्षन के दौरान उन्होंने निर्माण में गंभीर अनियमित्ता पाई उन्होंने खुद खड़े होकर अपने सामने काम करवाया मंत्री सीपी सिंग ने काम में कोताही बरतने वालों की जमकर फटकार लगाई इसके साथ ही उन्होंने हर हाल में सावन से पहले काम पूरा करने का निर्देश्ट दिया देवघर में शुगंगा वाटर ट्रीट्मेंट प्लांट का निर्माण पिछले साथ साल से चल रहा है इस प्लांट का मकसद शुगंगा में साफ पानी मोहिया कराना है जारखंड में भले ही पानी के लिए हाहाकार मचा हो लेकिन राजी के ग्रामण विकास मंत्री इससे इत्तफाक नहीं रखते दिवघर में मंत्री सीपी सिंग ने कहा कि मेडिया में जितनी बाते पानी की किलत को लेकर आ रही है वैसी स्थिती नहीं है पानी के किलत है इसमें कही कोई दो राय नहीं है लेकिन यतना प्रचार प्रसार हो रहा हुदा भी नहीं मैं ध्यान देता हूँ चलता हूँ गुमला जिले का जरगाओं जिसे जिला प्रशासन ने आदर्श ग्राम घूसित किया था तब उस गाओं में बिदली के लिए जगा जगा सूलर लाइट ग्राम संसत भवन दुख्द संग्रहन केंद्र तालाब और सड़क जूरसूर से बनवाये गए थे लेकिन आज इस गाओं के एस्थिती बदहाल हो चुकी है कभी आला थिकारी आदर्श ग्राम जाकर अपने उपलब्धियां गिनाक कर ठकते नहीं थे ततकाले इन सीएम अरजुन मुंडा ने भी जिला प्रिशासन को खूब शाबासी दी थी लेकिन आज आज आदर्श ग्राम में ना तो बिजली है ना शोचाले है ना ही कहीं रूड दिखाई देता है और ना ही लोगों के लिए पीने का साफ पानी है ऐसी स्थिती में गाओं के लोग अपने आपको ठगा महसूस कर रहे हैं लातिहार में मुस्लिम समाज के मुहम्मद मुम्ताज अनसारी के नित्त में दहेज नहीं लेने का जागरुकता अभियान अब रंग लागने लगा है सदर प्रखंड के पूचरा गाओं के अब्दुल अजीज ने 60,000 रुपे दहेज लेकर अपने बेटे की शादी करकट निवासी फिरूज अंसारी की बेटी शबनम प्रमीड से तै की थी लेकिन इस अभियान से प्रेरित होकर अजीज ने शादी समारों में 60,000 रुपे की दहेज राशी लोटा दी करमचारी भविश्य निधी यानि की पीएफ पर मिलने वाले ब्यास दर में 0.1 फीसदी का इजाफा किया गया है अब करमचारीों को उनके पीएफ पर 8.8 फीसदी का ब्यास मिलेगा कैरुबारी विजे माल्या ने कहा है कि वे जबरन निर्वासन पर हैं और उनकी भारत लोटने की कोई योजना नहीं है क्योंकि वहाँ हालात उनके खिलाब तेजी से खराब हो रहे हैं ओगस्ट्रा विस्ट्लेंड मामले में बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह ने कॉंग्रिस पर गंभीर आरूप लगाया है अहमेदा बाद में शाह ने कहा कि कंपनी को टेंडर देने के लिए कई कॉंप्रोमाइस किये गए बीजेपी ने मांग किया है कि ओगस्ट्रा विस्ट्लेंड हेलिकॉप्टर घोटाला पर अमित शाह के पूछे सवालों पर कॉंग्रिस को जवाब देना चाहिए बीजेपी ने कहा कि जिस कॉंग्रिस को जवाब देना चाहिए वो आरूप लगा रही है शाह ने कॉंग्रेस से घुस्खोरों के नाम बताने की भी मांग की थी मानव संसाधन विकास मंत्री अस्प्रिती इरानी ने ओगस्ट्रा वेस्टलेंड घोटाले को लेकर कॉंग्रेस पर निशाना साधा उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस ने शुरू से ही देश का खाली करने का काम किया है वही केंद्रिय मंत्री रवीशंकर पसाद ने कहा कि कॉंग्रेस को अपने कारेकाल में हुए भरस्टा चार का जवाब देना चाहिए रविशंकर ने कहा कि पूर्वकी यूपीय सरकार के पास इस मामले में कहने के लिए बहुत कुछ है और वो जवाब देने की जगा आरूप लगा रही है शरत पवार ने नितिश कुमार को एक चहेता मुख्यमंत्री बताया है शरत पवार ने कहा कि एंटी बीजेपी फ्रंट का नितिश कुमार सबसे भरू से मंदे चहरा है अलागी बार में पवार ने अपने इस बयान पर सफाई देते हुए कहा कि अभी नितिप्त के बारे में कोई आधिकारिक प्रस्ताव नहीं आया है जिस पर चर्चा की जाए प्यार के मुख्यमंत्री नितिश कुमार के पी-एम पद के उम्मेदवारी के समर्थन में नितिश कुमार के नितिश कुमार को पी-एम मटेरियल बताया पूर्वक जो उनके उदगार है उसका स्वागत और सत्कार करता हूँ लेकिन हमारी पार्टी छोटी पार्टी इसलिए पार्टी ने किसी को प्रधानमंत्री पद के लिए मनोनित नहीं किया है न चैनि बिहार के डिप्टी सी-म तेजस्वी आदों ने भी कहा कि नितिश कुमार में पी-एम बनने के सारे गुण हैं इसके साथ उन्होंने बी-जे-पी पर गलत बयान बाजी कर जे-डी-उ और आर-जे-डी में दरार पैदा करने का आरूप लगाया केंद्रिय मंत्री रामविलास पास्वान ने पवार के बयान को मुद्दों से भटकाने वाला बयान करार दिया नितिश कुमार सरत अबार जी कहें यह कोई कहें नितिश कुमार कभी बनने वाले नहीं है मुक परधार मंत्री वो इसी तरीके से अपना बिहार का जो है इसूज है उसको बरगलाने के लिए जो हत्या, लूट, बलतकार, गरीबी है उससे धिमाग बताने के लिए अपना सबुखा चुराले है केंद्री राज्यमंत्री घिरिडा सिंग ने भी नितीश कुमार को पहले बिहार सम्हालने की सलाह दे, उन्होंने कहा कि पी-म देश की जनता चुनती है, नेता नहीं बेस्पी अध्यक्ष मायावती ने शरत पवार के बयान से असमती जताई है, मायावती ने कहा कि लोग सभा चुनाओ अभी दूर की कौड़ी है, उससे पहले पी-म पद के प्रत्याशी को लेकर चर्चा करना तर्क संगत नहीं है वहीं समाजवादी पार्टी के राज्य सभासांसद नरीश अगरवाल ने मुलायम सिंग यादो को पी-म पद के लिए बहतर उम्मेदवार बताया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को अमेरिका की यातरा के दोरान आठ जुन को अमेरिकी कॉंग्रेस की एक संयुक्ते सत्र को संबोधित करने का नियोता दिया गया है हाउस अफ रिप्रेजन्टेटिव के स्पीकर पॉल रियान ने गुरुवार को ये जानकारी दी अमेरिकी कॉंग्रेस की संयुक्ते बैठक को संबोधित करने वाले नरेंद्र मोदी भारत के पांचवी प्रधानमंत्री होंगे बीजेपी लीडर रूपा गांगोली ने विवादित बयान दिया है रूपा ने कहा कि इंडिया में तो वही नेता बन सकता है जिस पर कम से कम 8-10 मुकदमा हो दरसल रूपा अपने कारे करताओं को मिले समन पर CGM कोड पहुंची थी